हलो नमस्कार दोस्तों मैं रविंद्र गेलोट टिप्स फोर्लेरनिंग में आपका स्वागत करता हूं जी हाधूसतों आप अगर आप अपना पासवर्ट भूल गये वेश टाइम आपको अप कि आपको एपनी के अप्लीकेसिन आईडी और पासपर्ट मिल जाएंगे दोस्तों मैं बता रहा हूं वह स्टेप फॉलो किजिए आप उसके बाद में स्टेप टू स्टेप वह किजिए तो मातर 2 मिनिट के अंदर आप अपनी अपनी अप्लीकेसिन आईडी और यानी मतलब आ आप अपना admit card प्राप्त कर सकते हो दोस्तों डाउनलोड कर सकते हो तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है दोस्तों मैं आपको बताता हूं आपको करना क्या है आपको दोस्तों सबसे पहले आरपीसी की official website खोलनी है आरपीसी की official website खोलने के बाद में दोस्तों आपको बता देता हूं यह जैसे यह आरपीसी की official website आपको जैसे admit card for senior grade second non-TSP area कीजिए मालीजिए आपका non-TSP area में तो non-TSP टीएसपी में तो टीएसपी में आपको यहां पर senior teacher exam पे क्लिक करना है और यहां पर दोस्तों आपके सामने यह लिंक खुलेगा इसके अंदर आपको दोस्तों आप देखोगी अगर admit card आपको get करना है तो दोस्तों उसके लिए मैं बता देता हूं आप बैग जाई और यह जो व्यू अप्लिकेशन है इसपे क्लिक कीजिए बातर टू मिनिट का स्टेफ से ही आप मतलब अपनी इस प्रोब्लम को सोल कर लोगे दोस्तों कोई टेंशन वाली बात नहीं है तो यहां भी क्या पूछ रहा है एंटर अप्लिकेशन डेट बर्थ और एंटर तक गिविन कोड लेकिन दोस्तों इनमें अपने को चाहिए क्य अपने को यह लिए खुल जाता दोस्तों पीच में थोड़ा है यह यह देखिए दोस्तों यह पर आप अपना मोबाइल नंबर मोबाइल नंबर डेट बर्थ और यह जब करोगे और इसके बाद में गैट अप्लिकेशन आइडी कर देना उसके बाद में आपकी काम बन जाएगा दोस्तों है डाउनलोड हो जाएगा और बड़ी आप मैं आपको गुड़ लग बोलता हूं बैस्ट अपलग परसों एक्जाम के लिए 27 को जो एक्जाम होने जा रहा है उसके लिए सभी को में तरफ से बैस्ट अपलग उसके बाद में होने जा रहा है किसी काम आया हो तो प्लीज लाइक सो्स्टीब और सेयर कीजिए ताकि मतलब किसि दुसरे भाई की मतलब मेरत दो सके अगर मे'll यह वीडियो किसी दूसरे साथी के काम अता है तो बहुत अच्छी बात है तो इसलिए दोसको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक तो तक यू तो तक यू तो